हेलो एवरीवन, इस वीडियो से आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिल जाएंगी इस कंबाइंड वीडियो में। कंबाइंड वीडियो का मतलब है कि इसमें मैं आपको बहुत सारी बीमारियां बताने वाला हूं, सात आठ तरह की बीमारियां कि आप उसको कैसे डायग्नोज कर सकते हैं। आपकी बॉडी में अगर ये सिम्टम्स आ रहे हैं तो आपको क्या-क्या बीमारियां होने के चांसेस हैं। यहाँ पे मैं आपको कुछ नई चीजें कुछ अलग तरह से मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। यहाँ पे मैं अपनी जो कल के मेरे पेशेंट्स हैं उनको मैं आपको शो करना चाहता हूँ कि क्या-क्या बीमारी पेशेंट्स के अंदर आजकल होती हैं। सभी को नहीं, जो खास पेशेंट हैं जिनके अंदर कुछ अलग सी बीमारियां रहती हैं, वरना तो कोल्ड कफ फीवर ये तो सब जनरली चलता रहता है। बट यहाँ पे जो मैं आपको बता रहा हूँ कि पेशेंट किस तरह से अपने सिम्टम्स मतलब बताते हैं जिससे हमें आइडिया लगता है। यहाँ पे कोई भी पेशेंट की प्राइवेसी लीक नहीं हुई है, यहाँ पे जस्ट आपको मैं एक पिक्चर लगा के दिखाऊंगा। बाकी सबसे पहला मेरे पास केस आया, ये आ, आ, कल की मैं बात बता रहा हूँ, यहाँ पे डेट आपको आ, डली हुई मिल जाएगी, दो चार की मैं आपको बात बता रहा हूँ। तो सबसे पहला पेशेंट मेरे पास आता है कॉन्स्टिपेशन का। कॉन्स्टिपेशन मतलब कब्ज, आम भाषा में जिसको बोलते हैं पेट साफ ना होना। फीमेल पेशेंट है, एज है फोर्टी। तो इनको एक बहुत लंबी समस्या है, मेरे पास पहली बार नहीं आई है, लगभग पिछले एक महीने से ट्रीटमेंट में है। और इनकी बहुत पुरानी प्रॉब्लम है कि इनका पेट ठीक से साफ नहीं होता है। मतलब अगर इनको मेडिसिन ना दी जाए तो ये पाँच पाँच छह छह दिन तक नहीं जाएंगी। और एक खास सिम्टम इनके अंदर आता है कि इनको भूख भी बढ़िया लगती है, इनका चाहे पेट साफ हो या ना हो, उसमें इनको भूख भी बराबर लगती रहती और इनको कोई अनईजीनेस नहीं होती, कंफर्टेबल इनको फील होता है। तो इनको मेडिसिन दी हुई है, लगभग फिफ्टी परसेंट फायदा है इनको। और मैंने इनको कोई भी लैक्सेटिव टैबलेट या लैक्सेटिव जो पेटेंट आते हैं उनमें से नहीं दिया है, इनको मैंने एक सिलेक्टेड मेडिसिन दी है, साथ में इनका लाइफ स्टाइल चेंज किया है, बहुत सारे टिप्स मैंने इनको दिए लाइफ स्टाइल वाले, तब जाके इनको थोड़ा फिफ्टी परसेंट अभी आराम हुआ है। तो पहली पेशेंट है। पेट साफ ना होना जनरली जो है पेट में भारीपन भी होता है लोगों को, लेकिन इन पेशेंट के अंदर कोई ऐसी समस्या नहीं थी। सेकंड केस की हम बात करते हैं जो क्या था स्टोन विद पेन। ये जो पेशेंट है फीमेल पेशेंट है, इस चेयर पे बैठी थी, तो उनको बहुत प्रॉब्लम थी यहाँ पे, जहाँ पे मैंने हाथ रखा हुआ है यहाँ पे उनको दर्द था, इस साइड दर्द था लेफ्ट साइड में। और इन्होंने कल अल्ट्रासाउंड करवाया तो उसमें तीन से चार एमएम की पथरी आई। पेशेंट जो है गांव की है और ज्यादा दवाइयां नहीं खाती हैं, और तो इनको मैंने एक अपनी ड्रॉप, जो मेरी फेवरेट ड्रॉप है वो मैंने इनको दी है, क्लियर स्टोन ड्रॉप दी है। पेशाब में जो भी जलन वगैरह थी उसके लिए मैंने इनको कैंथरिस टू हंड्रेड एक डोज दे दी थी। बाकी मुझे यकीन है कि इसकी जो पथरी है, जो दर्द है वो ठीक हो जाएगा। चाय के लिए मैंने इनको मना की है। ये सारी चीजें मैं आपको इसलिए शेयर कर रहा हूँ क्योंकि प्रैक्टिकल वीडियो है कि हम क्लिनिक में कैसे पेशेंट को डील करते हैं, क्या उनको सलाह देते हैं। तो क्लियर स्टोन ड्रॉप दी है उनको, पंद्रह से बीस बूंदे एक गिलास पानी में उनको पीनी है, चाय बिल्कुल बंद करनी है, दिन में तीन बार ये उनको मेडिसिन लेनी है। और उनको एक डोज मैं कंथरेज टू हंड्रेड की दे चुका था जिससे उनको रिलीफ मिल जाएगा। बाकी पानी तो देखिए ज्यादा पीना चाहिए। बाकी जो इस साइड में इनके बैठे थे वो इनके हस्बैंड थे, उनके भी चार पांच पथरी इकट्ठी एक साथ निकली, एक ही दिन के अंदर निकली है। टोटल सात पथरी थी उनके अंदर, पांच छह पांच छह एमएम की पथरी थी, सात थी टोटल। और उनको मैंने साथ में और भी दवाइयां चलाई थी क्लियर स्टोन के अलावा।
तो उनकी जो परेशानी है वो ठीक है। ठीक है, पेशेंट की हम बात करते हैं जो कि आती है एक महिला जिनको मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं, खास करके पेट के अंदर प्रॉब्लम थी। ये महिला मेरे पास तीन दिन या चार दिन पहले भी आई थी। इनको मैंने अल्ट्रासाउंड सजेस्ट किया था और साथ में कुछ ब्लड रिपोर्ट्स भी मैंने सजेस्ट की थी। इनके सिम्टम्स थे, इनको यहाँ दर्द हो रहा था, चुभन वाला दर्द था, गैस बहुत ज्यादा बन रही थी, ये वाला जो pain था पीछे तक रेडिएट कर रहा था। तो पहली बार जब ये आई, इनको मैंने सजेस्ट किया कि आप अल्ट्रासाउंड करवाइए, उसमें हो सकता है कि आपके गॉल ब्लैडर के अंदर गॉल ब्लैडर के अंदर पथरी हो सकती है। बाकी मैंने इनको उस दिन कोई ऐसी मेडिसिन नहीं दी थी, तो कल ही अल्ट्रासाउंड करा के आई है। तो अल्ट्रासाउंड में देखने को मिलता है कि 9 mm की गॉल ब्लैडर के अंदर स्टोन है, बाकी 5 mm की इनको किडनी स्टोन है, बाकी इनकी बॉल में सूजन है, मतलब आंतों में थोड़ी सूजन है जिसकी वजह से इनको गैस ज्यादा बनती है। बाकी पीआईडी पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज की भी प्रॉब्लम है। तो इनको मैंने गोल ब्लैडर की मेडिसिन को छोड़ के मैंने इनको सारी चीजों की मेडिसिन दी है। गोल ब्लैडर के लिए मैंने बोला कि आप जो है आने वाले समय में अपनी सर्जरी करवा सकते हैं, इसकी मैं मेडिसिन नहीं देता हूँ। बात करते हैं नंबर फोर्थ पेशेंट की, जो कि आते हैं मेरे पास डायबिटीज के लिए। ये मैंने बीच में से लिए हुए हैं, टाइमिंग अगर आप देखेंगे तो अलग अलग है, बीच में और भी पेशेंट है छोटे मोटे जो आते रहते हैं। बाकी डायबिटीज मैंने एक दी है, 400 प्लस में है पेशेंट, और इनके अंदर भी मल्टीपल प्रॉब्लम है। इनको एक महिला है जानने वाली मेरी, तो उन्होंने इनको बुलाया अपने गांव से, गांव की रहने वाली है ये पास की, और इनके अंदर भी मल्टीपल प्रॉब्लम्स हैं। इनकी एज होगी पेशेंट की 55 एज मैंने लिखी हुई है। इनको 400 प्लस में शुगर थी। तो इनके अंदर जो सिम्टम्स थे मल्टीपल थे कि इनको पिंडलियों में दर्द होना, पेशेंट खुद बोलता है कि डॉक्टर साहब मेरी पिंडलियों में बहुत दर्द होता है, मुझसे खड़े नहीं हुए जाता और मुझे बहुत भारीपन महसूस होता है, जैसे पैर बहुत ज्यादा भारी हो गए हैं, पैर उठा के चला भी नहीं जाता, इतना ज्यादा भारीपन हो जाता है। उनको ये सब होता है डायबिटीज में, जब उनकी शुगर हाई हो जाती है, कहती है जब साढ़े तीन सौ चार सौ शुगर हो जाती है तब मेरे अंदर ये वाले सिम्टम्स आते हैं। बाकी कई साल से एलोपैथिक टैबलेट ले रही हैं, फिर भी इनकी जो शुगर है वो 400 प्लस में है। तो सारी कहानी इनकी बॉडी में जो जो सिम्टम्स मैंने लिए हैं, वैसे तो मल्टीपल सिम्टम्स आए हैं इनकी बॉडी में, सारे कनेक्टेड हैं इनकी डायबिटीज से, तो इनको मैंने डायबिटीज के हिसाब से मेडिसिन दी है। बाकी इस पेशेंट ने ज्यादा कुछ नहीं बताया था, तो मैंने इनको पेटेंट वाली एक मेडिसिन दी है, डायबोनिल टैबलेट आती है एसबीएल कंपनी की। बाकी इनको थोड़ा लाइफ स्टाइल के लिए मैंने इनको बताया, तो थोड़ा उनको आराम हो सकता है। ज्यादा मैं मेडिसिन नहीं देता हूँ शुगर वाले पेशेंट को, बोलता हूँ कि आप लगभग मैक्सिमम दस दिन मेडिसिन खाइए, उसके बाद अपनी जांच कराइए, उसके हिसाब से जो भी होगा फर्दर ट्रीटमेंट मैं आपको बताऊंगा करना है या फिर नहीं करना है, या फिर कोई और ट्रीटमेंट आपको देना है। ठीक है, तो ये हो गई है नंबर फिफ्थ पेशेंट की हम बात करते हैं। ये मेल पेशेंट, एज होगी इनकी थर्टी सेवन। इनको कुछ मेल प्रॉब्लम्स हैं, मतलब एक्सेसिव सेक्सुअल डिजायर इनके अंदर है, घर से दूर रहते हैं, तो इनको भी मैंने मेडिसिन दी है। चलिए इस वाले केस को मैं स्किप कर देता हूँ। नंबर सिक्स वाला जो पेशेंट है ये है एक छोटी सी बच्ची गुड़िया, जिसको रात में सोते समय इनको यूरिन निकल जाता है और इनको पता नहीं लगता, तो यूरिन इनकॉन्टिनेंस इनको रात में है, वो भी सोते समय। तो इनको मैंने सीपिया थर्टी मेडिसिन दी है, वन ड्राम दी है, पास के रहने वाली हैं। बाकी जो है इनको रिजल्ट मिल जाएंगे। कुछ केसेस में हम डेफिनेटली हमें पता रहता है कि पेशेंट को फायदा हो जाएगा। तो इन पेशेंट को लगभग आठ दस दिन की मेडिसिन दी है, पास की पेशेंट है, दोबारा बताएंगे तो इनको दो तीन बार की मेडिसिन में ये पेशेंट ठीक हो जाएंगे। चार साल की बच्ची केवल ये, राइट। बाकी ये नंबर सेवन केस की हम बात करते हैं, एक छोटा बच्चा जो कि होगा अभी तीन चार साल का, हाँ तीन साल का। इनको स्किन में एक्जिमा है। इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज ये है इस वाले केस में, इस बच्चे को एक्जिमा यहाँ पे गर्दन पे है, चेहरे पे था, क्योंकि बच्चा मेरे पास तीन दिन पहले आया था, और पैर में छोटे छोटे दाने हैं इस बच्चे के। और इसको, इस बच्चे को मैंने मेडिसिन दी थी तीन दिन पहले, लाइकोपोडियम एक Homeopathy medicine है, वो मैंने दी थी, कुछ सिम्टम्स देख के दी थी। तो इसमें जो एक्जिमा है उसमें जो रेडनेस उसको हो रही थी बच्चे को, वो कम हो गई है। जो उसको ज्यादा खुजली आ रही थी वो लगभग फिफ्टी परसेंट कम हो गई है। बाकी ये मेरे पास आए थे, एक पेशेंट ने इनको रेफर किया था क्योंकि ये पास से ट्रीटमेंट ले रहे थे अपने पास में एक स्किन स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं, बच्चों के ही हैं, तो उनको इन्होंने दिखाया, उनकी दो दिन मेडिसिन खाई तो इनको आराम नहीं लगा, तो किसी ने मेरे पास भेजा था इनको, राइट। तो इनको मेडिसिन से आराम है, बाकी इनके पास मेडिसिन थी तो इनको मैंने तीन दिन बाद और बुलाया है, ठीक है। नंबर आता है एट पेशेंट का, जो कि pain ड्यू टू वीकनेस। अब ऐसा होता है कि कई बार हमें पेशेंट को देखना होता है कि भाई इसके अंदर कोई बीमारी है या फिर नहीं है, ये केवल एक जनरल वीकनेस की वजह से ऐसा हो रहा है। ये है फीमेल पेशेंट, एज होगी इनकी ट्वेंटी आसपास होगी, फीमेल पेशेंट है। इनके अंदर कुछ ऐसे सिम्टम्स इन्होंने बताए, कुछ ऐसे लक्षण बताए जिससे पता लग रहा है कि इनकी बॉडी के अंदर कोई समस्या नहीं है, केवल वीकनेस की समस्या है, केवल kamjori है। पेशेंट कहती है मैं जब भी थोड़ा चल लेती हूँ मेरा सांस फूलता है, मेरी पिंडलियों में दर्द होता है, थकान होती है, चक्कर भी आते हैं, खाना कम खाती हैं, प्यास बहुत कम लगती है, पानी नहीं पीती हैं, पेट में कई बार चुभन वाला दर्द रहता है, खाना खाने से थोड़ा आराम हो जाता है, जिस दिन सही खाना खाती हैं उस दिन थोड़ी एनर्जी फील होती है, बैठने का काम है लगातार में, <clears throat> शायद सिलाई का काम करती हैं। तो ऐसे पेशेंट में क्या होता है, इनको तो मैंने लगभग दो महीने पहले ट्रीटमेंट दिया था, इनको पीसीओडी की प्रॉब्लम हो गई थी, तो इनकी रिपोर्ट्स वगैरह हो गई थी सारी, वो नॉर्मल आई थी और कोई समस्या नहीं आई थी। अब इनका जो अल्ट्रासाउंड था वो भी बिल्कुल परफेक्ट आया था। तो अब ये दो महीने बाद मेरे पास आई है, तो इनको मैंने जो मेडिसिन दी है केवल एक multivitamin का सिरप दिया है, साथ में थोड़ी सी अपनी एक Homeopathy medicine दी है। बाकी इनका भी मुझे मालूम है कि थोड़ा ये खाना ठीक कर लेंगी और जो विटामिन दिए हैं मैंने उसी से इनको आराम लग जाएगा। बाकी देखिए दोस्तों, आपको इस तरह के वीडियोस पसंद हैं, डेली प्रैक्टिस में किस किस तरह के पेशेंट्स आते हैं, कैसे डील होती हैं, क्या सिम्टम्स आते हैं, हमें क्या मेडिसिन देनी है, क्या डील करते हैं, तो आप मुझे नीचे कमेंट जरूर कीजिए, मैं इस तरह के वीडियो जरूर बनाऊंगा। इस तरह के वीडियो बनाना काफी आसान होता है, मतलब इतना डिफिकल्ट नहीं है, काफी आसान रहता है, क्योंकि यहाँ पे हम अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस जो हो रही है हमारी, हम उसी को शो करते हैं, राइट। आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू सो मच।